होशियार यानी कि मेधावी छात्र छात्राओं को सरकार और लैपटॉप बांटने जा रही है, ऐसी नई योजना निकली है। इसके अलावा Bank खाता वालों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है और सोमवार को प्रधानमंत्री narendra modi एक बड़ी घोषणा भी करने जा रहे हैं, पता है क्या, वो भी बताएंगे आपको। और साथ ही दोस्तों नागरिकता संशोधन बिल को लेकर देश में कई जगहों पर माहौल अभी भी खराब है और इसी माहौल के बीच बॉलीवुड के बादशाह कहे जाने वाले अमिताभ बच्चन जी ने नागरिकता संशोधन बिल के ऊपर पता आपको क्या कहा, मुझे भी नहीं पता था, असल में खबर देखने के बाद ही पता चला, तो हम आपको भी जरूर बताएंगे। और इसके अलावा सरकार की कुछ ऐसी बड़ी घोषणाएं फाइव जी को लेकर और कुछ महत्वपूर्ण न्यूज अपडेट भी हैं, नए नियम नई स्कीमें भी हैं। तो आइए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से dls news के इस नए और फ्रेश वीडियो में। इस वीडियो में अपन जानेंगे आज देश भर की तमाम बड़ी खबरों को, मुख्य समाचार और today breaking news headlines news पर नजर डालते हैं। पहला अपडेट आप देख पा रहे होंगे, सेबी दे रहा है इंटर्नशिप करने का मौका और इंटर्न्स को मिलेंगे महीने के तीस हजार रुपए। जी हाँ दोस्तों, मार्केट रेगुलेटर सेबी ने अपने इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए आवेदन मांगे हैं और ये इंटर्नशिप एक साल के लिए होगी और इस दौरान इंटर्न्स को data analytics, regulatory business process and reporting और फिनटेक समेत कई प्रोजेक्ट्स पर काम करने का मौका भी मिलेगा। और इतना ही नहीं, इंटर्न्स को महीने के तीस हजार रुपए तक भी मिलेंगे। सेबी ने आवेदन भरने की अंतिम तारीख बीस जनवरी दो हजार बीस रखी है, तब तक आप अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके लिए कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो फुल टाइम एमबीए एमसीए की पढ़ाई अगर आप कर रहे हैं या इनके बराबर कोई भी डिग्री डिप्लोमा ले रहे हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट आ रहा दोस्तों, भारत में सिंचाई सौर ऊर्जा परियोजनाओं के लिए इक्कीस करोड़ डॉलर का कर्ज देगा एआईआईबी। जी हाँ, एआईआईबी मतलब एशियाई अवसंरचना निवेशक Bank जो है वो भारत के अंदर इक्कीस करोड़ डॉलर का कर्ज देने जा रहा है। पता किसके लिए? भारत के अंदर सिंचाई और सौर ऊर्जा परियोजनाओं को बढ़ाने के लिए। इससे एटलीस्ट किसानों को फायदा मिलेगा। और इसके साथ ही नेक्स्ट अपडेट है, एमएसएमई को लेकर सात जनवरी तक Bank जाकर ठीक करा सकते हैं आप अपने खाते को। जी हाँ, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने छोटे उद्यमियों के Bank एमएसएमई खाते में किसी भी प्रकार की अगर कोई कमी है या खाते से जुड़ी किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है तो सात जनवरी दो हजार बीस तक आप अपने नजदीकी Bank जाकर के इसे ठीक करा सकते हैं। दरअसल दोस्तों, सरकार एमएसएमई के खातों को दुरुस्त करने के लिए एक विशेष अभियान चला रही है और सात दिसंबर से यह अभियान शुरू हुआ था और सात जनवरी तक जारी रहेगा। तो समझ गए ना आप कुल मिलाकर के, और इसकी ज्यादा डिटेल्स आप देख सकते हैं। चलिए अगली बड़ी खबर है, सोमवार को अर्थव्यवस्था का जायजा लेंगे प्रधानमंत्री narendra modi और स्पेशल कैबिनेट की बैठक भी होगी। जी हाँ, आज क्या हो गया, सैटरडे है ना, और फिर संडे, फिर मंडे को सोमवार को अर्थव्यवस्था की इकोनॉमी की खराब हालातों को देखते हुए committee on investment and growth की बैठक होने वाली है और इस बैठक में प्रधानमंत्री narendra modi की अध्यक्षता में होंगी, वो अध्यक्ष होंगे। और अब देखते दोस्तों इस बैठक में बड़े बड़े नेता शामिल होंगे, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह हो गए और नितिन गडकरी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और इसके अलावा रेल मंत्री पीयूष गोयल भी शामिल होंगे। तो ये सभी बड़ी हस्तियां मिलकर क्या डिसीजन, क्या निर्णय लेती हैं इस बैठक में, हम आपको जरूर बताएंगे dls news के ऊपर, नो टेंशन रहिएगा। बात तो मंडे की है ना, मंडे को मिलेंगे है ना। फिलहाल अपन आगे बढ़े अगले अपडेट की तरफ है तो जम्मू कश्मीर में एक नया नियम लागू हो चुका है लद्दाख और जम्मू के लिए। पंद्रह साल से रह रहे लोग ही खरीद सकेंगे जमीन। जी हाँ दोस्तों, केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर का विशेष राज्य का दर्जा समाप्त कर इसे जम्मू कश्मीर और लद्दाख के रूप में केंद्र शासित प्रदेश बना दिया। और इसके बाद से यहाँ के लोगों में इस बात की चिंता बनी हुई है कि दूसरे राज्यों के लोग स्थानीय नौकरियों और अन्य सुविधाओं के लाभ पर दावा करेंगे। और इस चिंता को दूर करने के लिए केंद्र सरकार ने, यानी कि narendra modi सरकार ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख के राज्य स्तरीय सरकारी सुविधाओं का लाभ लेने के लिए पंद्रह साल के स्थायी निवास की शर्त भी लगा सकती है। ध्यान दीजिएगा, अभी तक कोई ऐसा कंफर्म अपडेट नहीं है, लेकिन इस तरह का रूल्स एंड रेगुलेशन लागू हो सकता है। चर्चाएँ चल रही होगी, मीडिया में अंदरूनी सूत्रों से जानकारी मिली है, इसलिए हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है दोस्तों, हरियाणा राज्य में अब आठवीं कक्षा की जो परीक्षा वो बोर्ड के माध्यम से ली जाएँगी। शिक्षा मंत्री ने खुद ये बड़ी घोषणा कर दी है। एजुकेशन मिनिस्टर जो है हरियाणा के कंवर पाल जी गुर्जर है ना, उन्होंने कहा कि आठवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाओं द्वारा ना लिए जाने से सूबे की परीक्षा का स्तर गिरता जा रहा और बच्चों में फेल होने का डर भी खत्म हो गया और इसलिए एट्थ क्लास को वापस बोर्ड एग्ज़ाम जारी किए जाएँगे, मतलब घोषित किए जाएँगे और उसी पैटर्न पर ये एग्ज़ाम होंगे। तो ये इसकी ज़्यादा डिटेल्स आप देख सकते हैं। और इसके साथ ही अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, सरकार ग्रामीण इंडस्ट्री की सूरत बदल देगी। अगले पाँच साल में दो लाख टर्नओवर करने का लक्ष्य रखा है। जहाँ केंद्र ने खादी और ग्रामीण उद्योग के विकास के लिए एक प्लान तैयार किया और इसके तहत अगले पाँच साल में ग्रामीण इंडस्ट्रीज़ के टर्नओवर को, स्पेशली गाँव के टर्नओवर को करीब दो लाख करोड़ रुपए करने का लक्ष्य तय किया गया, जो कि मौजूदा में करीब पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए ही है। ये टारगेट तो बना रही है गवर्नमेंट कई सारी गाँव के अंदर फैसिलिटीज़, और कल ही हमने आपको एक अपडेट भी बताया था, फ्री वाईफाई हॉटस्पॉट वगैरह, वो क्या बोलते हैं, ब्रॉडबैंड लगाएँगे गाँव में दो हज़ार इक्कीस बाईस तक वगैरह वगैरह। गवर्नमेंट कई तरह की प्लानिंग्स बना रही है गाँव के लिए स्पेशली, है ना। चलिए नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों, उत्तराखंड राज्य को लेकर सरकारी स्कूलों के मेधावी छात्र छात्राओं को निःशुल्क मिलेंगे लैपटॉप। जहाँ उत्तराखंड प्रदेश के अंदर सरकारी स्कूलों में जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स है ना, उनको निःशुल्क लैपटॉप बांटे जाएँगे। शिक्षा निदेशालय की ओर से यह प्रस्ताव भेजा गया और शिक्षा निदेशक आर के कुंवर के मुताबिक वित्तीय वर्ष 2019-20 में इसके लिए डेढ़ करोड़ का प्रावधान भी किया गया। शासनादेश होने के बाद मेधावी छात्र छात्राओं को लैपटॉप दे दिए जाएँगे। शिक्षा विभाग के अधिकारियों के मुताबिक सरकार ने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा में अस्सी प्रतिशत से अधिक अंक लाने वाले छात्र छात्राओं को निःशुल्क लैपटॉप बांटने का निर्णय लिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों, वन प्लस कंपनी ने एक बड़ा ऐलान किया। पता क्या क्या उसने कंपनी ने कहा कि आप उस कंपनी के सिस्टम में खामी निकालो और आपको इनाम मिलेगा चार पॉइंट नौ लाख रुपए का, तकरीबन पांच लाख रुपए में दस हजार रुपए कम है, इतना इनाम दिया जाएगा आपको सात हजार डॉलर का। वन प्लस के सिस्टम में स्मार्टफोन में कोई भी आपको बग या खामी निकालनी है, ठीक है। अब ये बग या खामी कैसे क्या निकाल सकते हैं, तो इसके रिगार्डिंग आप अगर वाकई में ट्यूटोरियल जानना चाहते हैं तो यूट्यूब के ऊपर बग बाउंटी प्रोग्राम के बारे में सर्च कर लीजिएगा। मैं आपको बताता भी रहता हूँ कई बार फेसबुक, गूगल वगैरह जितने भी बड़ी टेक कंपनियां ना दोस्तों, ये अपने खुद के ऐसे प्रोग्राम चलाती हैं, बग बाउंटी प्रोग्राम, और इनका मकसद ये होता है कि इनके सिस्टम को और ज्यादा सिक्योर बना सके। तो आप भी चाहें तो वन प्लस में ऐसा कर सकते हैं और सात हजार डॉलर यानी तकरीबन चार पॉइंट नौ लाख का इनाम जीत सकते हैं, ठीक है। चलिए अगला अपडेट है दोस्तों, ट्रैफिक को नियंत्रित करने के लिए सरकार जो है हिमाचल के अंदर अब ऑटो की तरह किराया शेयर कर होगी कार पुलिंग। देख सकते हैं आप, सरकार इस तरह का सिस्टम लागू कर सकती है जहां पर कार पुलिंग टैक्सी चलाई जाएगी और इससे गाड़ी शेयर करने पर किराया भी कम लगेगा। इसके लिए प्रदेश गवर्नमेंट के निजी ऑपरेटरों को भी विश्वास में ले रही है और इस तरह का परिवहन विभाग यहाँ पर एक एप्लीकेशन भी तैयार कर रहा है। चलिए अगला अपडेट आ रहा, भारतीय डॉक्टरों, नर्सों को ब्रिटेन में आसानी से मिलेगी सरकारी नौकरी, नए वीज़ा सिस्टम को मंजूरी मिल चुकी। अच्छी खबरें, खुशखबरियाँ भारत देश के लिए दोस्तों। चुनावी अभियान के दौरान नए राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा वीज़ा का ज़िक्र करने वाले प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने अपना वादा पूरा कर दिया और ब्रिटिश सरकार ने गुरुवार को नए फास्ट ट्रैक वीज़ा सिस्टम को लागू करने की मंजूरी दे दी है और इसके तहत सरकारी राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा में खाली पड़े पदों के लिए योग्य विदेशी डॉक्टरों और नर्सों को तुरंत वीज़ा मिल जाएगा और भारतीयों को इससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा। बुद्धिमान और श्रेष्ठ लोगों को आकर्षित करना उन देशों का मकसद हो सकता है, लेकिन फिर भी ऑल the best कुल मिलाकर के समझ गया और नेक्स्ट अपडेट की बात करें दोस्तों तो नागरिकता कानून को लेकर आप देख पा रहे सुरक्षा को देखते हुए प्रशासन ने बड़ा फैसला लिया। गाजियाबाद में भी इंटरनेट सेवा बंद कर दी है। बीस दिसंबर रात दस बजे तक इंटरनेट बंद रहेगा यूपी गाजियाबाद में, है ना? और ये भीड़ पब्लिक के प्रदर्शन की कुछ तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। अच्छा और भी नागरिकता कानून पर बवाल को लेकर देख सकते हैं। भारत यात्रा को लेकर रूस ने भी एडवाइजरी जारी की है। यानी रूस के लोग जो भारत में घूमने आए हैं, उन लोगों के लिए रूस की सरकार ने कहा कि सावधान रहे, भीड़ वाले इलाकों पर ना जाएँ, देश में माहौल खराब है तो इस स्थिति में, है ना? नागरिकता कानून को लेकर मेरठ में भी हालात बेकाबू नज़र आ रहे हैं। हिंसा की वजह से छह लोगों की जान जाने की खबर है। टीईटी परीक्षा को भी रोक दिया गया। और अब इसकी कुछ खास बातें आप देख सकते हैं दोस्तों। अच्छा इसके अलावा दोस्तों नागरिकता कानून के प्रदर्शन के बीच चर्चा में अमिताभ बच्चन का ट्वीट सामने आया और लोग कर रहे हैं कमेंट्स। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, अमिताभ जी ने ट्वीट ज़रूर किया है, बट उन्होंने कभी कहीं पर भी उस ट्वीट में नागरिकता कानून का ज़िक्र नहीं किया। अब उन्होंने कहा है इनडायरेक्टली या डायरेक्टली, जो भी आप समझिएगा, इनडायरेक्टली बोला होगा। बाकी आप इस ट्वीट को कैसे समझे ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। उन्होंने क्या लिखा समझिएगा जरा। There are two wolves who are always fighting, मतलब सीधा हिंदी में समझिए। उनके ट्वीट का मतलब ये था दोस्तों कि दो तरह के भेड़िए हमेशा आपस में लड़ते हैं, एक है अंधकार और निराशा और दूसरा है प्रकाश और आशा। सवाल यह है कि कौन सा भेड़िया जीतता है जिसे हम खिलाते हैं। बस इतना ही लिखा उन्होंने। इस ट्वीट का ज़िक्र उन्होंने नहीं किया कि ये किसको मेंशन कर रहे हैं। अच्छा ये तो रही बात है। और दोस्तों देश में जहाँ तक बात करें अपन माहौल खराब, इंटरनेट बंद वगैरह वगैरह की, तो इन सभी चीजों के ऊपर प्रधानमंत्री narendra modi जी ने भी बहुत अच्छी बातें बताई है देश को कि प्लीज आप विरोध भी करना है, आपको कुछ भी करना तो हिंसा ना करें और आम पब्लिक को इससे कोई नुकसान ना हो, इस तरह से बहस कर सकते हैं और सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान ना पहुंचाएं। और जहाँ तक हो सके नागरिकता संशोधन कानून को बेहतर तरीके से समझें आप। हो सकता है कि आपको कहीं समझने में कोई चूक भी हो रही हो सकती है। चलिए इसी के साथ ही अपन बात करें नेक्स्ट अपडेट के दोस्तों, तो एक रिसर्च में इस बात का खुलासा हुआ, ऑनलाइन कपड़े खरीदने के मामले में महिलाओं से हम लोग आगे हैं, पुरुष लोग जो है ना वो महिलाओं से आगे हैं। और नेक्स्ट अपडेट है, देश में जल्द शुरू होगी फाइव जी सेवा। डिजिटल कम्युनिकेशंस कमीशन की अहम बैठक भी हुई कल और इसमें जो निर्णय लिए गए दोस्तों वो मीडिया में अभी तक नहीं आए। जब इनके डिसीजंस मीडिया में आएँगे, आज रिलीज होंगे तो हम आपको बताएँगे जरूर। वैसे माना जा रहा दो हजार बीस इक्कीस तक देश में जरूर फाइव जी आ सकता है। और नेक्स्ट अपडेट है दोस्तों, दिल्ली के अंदर एक सौ नौ जगहों पर अलग अलग जगहों पर हॉटस्पॉट लगा दिए गए, जहाँ पर अब आपको फ्री वाईफाई मिलेगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली वासियों के लिए एक और वादा पूरा कर दिया और फ्री वाईफाई की सुविधा को शुरू कर ही दिया। दिल्ली के अंदर कल ही एक सौ नौ जगहों पर हॉटस्पॉट लगाए गए और हर हफ़्ते पाँच सौ नए हॉटस्पॉट लगाए जाएँगे, ऐसा भी उनका कहना है। ये भी अच्छी बात है। और इतना ही नहीं दोस्तों, दो एमबीपीएस की स्पीड का इंटरनेट आप इस्तेमाल कर पाएंगे छह हजार हॉटस्पॉट से, है ना। और अगले अपडेट में बात करें आज के सराफा बाजार में सोने चांदी के रेट की, तो आप देख पा रहे होंगे रुपये की वजह से सोने में कीमतों में तेजी देखने को मिली है। और वैसे बेसिकली अभी गोल्ड की बात करें तो 10 ग्राम सोने का रेट एक सौ नौ रुपए बढ़ा और चांदी की कीमतों में तीन सौ अड़तीस रुपए की बढ़ोतरी हुई है। और इसके बाद बेसिकली सोना चल रहा है अभी अड़तीस आठ सौ चौरानवे प्रति दस ग्राम, ठीक है। और चांदी का रेट है पैंतालीस सात सौ छियासी प्रति किलोग्राम, ठीक है। वहीं बात करें अगले अपडेट में आज के मौसम समाचार को लेकर देश के हालात कुछ देख पा रहे होंगे। चौबीस घंटे के अंदर चार बार भूकंप से भारत दहला, लद्दाख से सिक्किम तक लोग दहशत में आ गए थे। कल ही भारत में कई जगहों पर भूकंप के झटके महसूस किए गए। जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया, और इन जगहों पर घरों से, कार्यालयों से लोग बाग निकलकर सड़क पर इकट्ठे हो गए क्योंकि भूकंप के झटके देखने को मिले। हालांकि अच्छी गनीमत ये रही किसी भी तरह की जान माल की हानि की खबर सामने नहीं आ रही है। और अगला अपडेट है दोस्तों, उत्तराखंड में आज और कल यानी कि अगले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान भारी बर्फबारी के आसार नजर आ रहे हैं। मैदान में घना कोहरा बनेगा और परेशानी रह सकती है और इससे ठंड बढ़ेगी। मौसम समाचार को लेकर कुछ इसी तरह की headlines news आप देख पा रहे होंगे। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में फिर बारिश के आसार दिख रहे हैं, लेकिन ठंड से नहीं राहत मिलेगी। इस तरह की न्यूज रिपोर्ट निकल कर आ रही है स्काईमेट weather की तरफ से। अगले चौबीस घंटों के दौरान तेजी से कड़ाके की ठंड पड़ सकती है और इसके अलावा उत्तर पूर्वी राजस्थान, दक्षिणी हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आज एक दो जगहों पर हल्की फुल्की बारिश भी देखने को मिल सकती है। सावधान रहिएगा। संपूर्ण भारत के मौसम के पूर्वानुमान में भी अगले चौबीस घंटों की संभावित मौसम समाचार आप देख सकते हैं। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ में इस सर्दी की दूसरी बारिश भी जल्द ही देखने को मिल सकती है। कई दिनों तक बारिश का मौसम बना रहेगा, इस तरह की चर्चाएं भी चल रही है, ठीक है। और अगला अपडेट आ रहा है, खुशखबरी है, मोदी सरकार ने शुरू की पीएम किसान स्कीम की चौथी किस्त दो हजार रुपए पाने की कुछ शर्तें भी हैं। पीएम किसान सम्मान निधि योजना जो है उसकी चौथी किस्त आने जा रही है खातों में। अगर आपकी किस्त अभी तक भी नहीं आई तो श्योरली पहले तो आप आधार कार्ड लिंक करवा लें और आप अपने नजदीकी मित्रा या सीएससी सेंटर जाकर के चेक कर सकते हैं इसके बारे में, ठीक है। अगला अपडेट आ रहा है, सरकार ने नाबार्ड प्रमुख का कार्यकाल छह महीने तक के लिए बढ़ा दिया है। नाबार्ड के चेयरमैन हर्ष कुमार भनवाला का कार्यकाल छह महीने बढ़ाया है। अगला अपडेट है, महिंद्रा एंड महिंद्रा के मैनेजमेंट में बड़े बदलाव देखने को मिले हैं। चेयरमैन के पद से हटेंगे आनंद महिंद्रा, पवन गोयनका बनेंगे एमडी और सीईओ। एक अप्रैल 2020 से ही नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन होंगे आनंद महिंद्रा और ये इनको एमडी और सीईओ के पद से हटा दिया जाएगा और पवन गोयनका बनेंगे, है ना, एक अप्रैल 2020 से, ठीक है। अगला अपडेट आ रहा है दोस्तों, अच्छी खबर है, अगले साल अड़तीस सौ कर्मचारियों की भर्ती करेगा गूगल और इंडिया के भी कई सारे टैलेंटेड लोग यहाँ पर जाएंगे अगले साल, अच्छी बात है। अगला अपडेट आ रहा है, हिमाचल में थर्ड पार्टी जांचेगी अब आईपीएच के पानी की गुणवत्ता। मुख्यमंत्री ने इस तरह के आदेश भी जारी कर दिए हैं। आईपीएच की स्कीमों से सप्लाई होने वाले पानी की गुणवत्ता अब थर्ड पार्टी जांचेगी। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हिम प्रगति की बैठक के दौरान आईपीएच के अधिकारियों को पानी की क्वालिटी गुणवत्ता चेक करने को लेकर ये निर्देश दिए हैं। और अगला अपडेट आ रहा है, प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा देश हित के लिए लोगों की नाराजगी और गुस्सा झेलना पड़ता है। जहां PM Modi ने उद्योग मंडल एसोचैम की सालाना आम सभा को संबोधित करते हुए देश की अर्थव्यवस्था को पांच लाख करोड़ डॉलर तक पहुंचाने के लक्ष्य को एक बार फिर से दोहराया। और साथ ही उन्होंने कहा कि देश के लिए काम करने में काफी गुस्सा झेलना पड़ता है, कई लोगों की नाराजगी भी झेलनी पड़ती है और इनके अलावा कई आरोपों से भी गुजरना पड़ता है। और क्या क्या कहा उन्होंने उनके भाषण में, इसकी जानकारी आप देख सकते हैं। और इसके अलावा अर्थव्यवस्था को लेकर उन्होंने ये भी कहा कि भारत की अर्थव्यवस्था पहले से ज्यादा मजबूत होकर निकलेगी। प्रधानमंत्री की तरफ से ये भी बातें निकल कर आ रही है।
साथ ही अगले अपडेट में आपको बताना चाहेंगे दोस्तों, अब सरकार ने सुकन्या समृद्धि योजना के नियमों में बदलाव किया और आप तिहत्तर लाख रुपए तक का फ़ायदा कैसे पा सकते हैं? तो अब नए नियम के मुताबिक इस स्कीम के तहत कोई भी व्यक्ति दस साल से छोटे बच्चे के लिए एस अकाउंट खोल सकता है। किसी भी एक अकाउंट होल्डर के नाम पर एक ही सुकन्या समृद्धि अकाउंट खोला जा सकता है। और दोस्तों, इसे डिटेल के अंदर पूरी जानकारी जो हम आपको एक अलग से वीडियो में बता देंगे तो प्लीज़ आप उस वीडियो को सेपरेट वीडियो को dls news के ऊपर चेक कर लीजिएगा, है ना? क्योंकि अभी मैं यहाँ पर पूरी जानकारी बताऊँगा, वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है, ठीक है? तो सुकन्या समृद्धि योजना के जो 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 भी नए नियम अपडेट है, कंप्लीट जानकारी मैं dls news के ऊपर दिन में वीडियो में बता दूँगा आपको, ठीक है? ओके दोस्तों तो इसी कड़ी में ये आज की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार खत्म होते हैं। और हाँ आप हमें नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों की कोई तीन इस तरह के फूलों के नाम बताइए जो लाल होते हैं, रेड फ्लावर्स होते हैं, इस तरह के तीन फूलों के नाम आपको बताना। और अगर आप सही जवाब देते हैं दोस्तों तो आप जीत सकते हैं dls news टीम की तरफ़ से एक शानदार मोबाइल या लैपटॉप कंप्यूटर का गिफ्ट जीतने का आपको मौका मिलेगा, जो कि गिव अवे के रूप में आप तक पहुँचे दिया जाएगा। नए साल 2020 के अंदर गिव अवे आ रहा, mega give away on the on DLS news on YouTube, ध्यान रखिएगा, है ना, ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिएगा उसमें। और इसी कड़ी में दोस्तों ये आज की बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news, India news, headlines news का अपडेट वीडियो खत्म होता है। वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर। और साथ ही अगर आप dls news पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा देना, ताकि आप और हम आपस में जुड़े रहेंगे और रोजाना एक दूसरे के साथ काम की खबरें शेयर कर पाएँगे। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।